Okay, sixth set है, general knowledge का, जल्दी से करेंगे क्योंकि एक्जाम आपके नजदीक है, शायद एक ही बाशा में मैं पढ़ूँ, which of the following indicator is not, not को करेंगे circle, included in calculation of HDI, Human Development Index, gross domestic product and per capita, economics का पार्ट है, economic status, yes देखा जाएगा, easy करके ये, literacy rate, education का पार्ट है, yes, ये भी देखा जाता है, किसी देश का development कितनी होई है, और उसको दूसरे देश की development से compare करना है, तो ये calculate किया जाता है, Human Development Index, और जब Development Index calculate किया जाता है, उसमें कौन-कौन से पार्ट calculate किया जाते है, economics का है, education का है, तीसरा है, life expectancy, okay, assess to clean water, ये पार्ट नहीं है, narrow है, इसको reject ऐसे ही कर सकते हैं, तो important है, कौन से हैं, वो ज्यादा आपको पूछे जा सकते हैं, मेरा तुझी करता है, एक ही मैं पढ़ लें क्योंकि तेजी है, ग्यान दर्शन 1 and ग्यारन दर्शन 2 are primarily focused on broadcasting educational program through, तो यहां पर ग्यान दर्शन 1, 2 confuse करने के लिए है, ग्यान क को भी छोड़ दीजे यहां पर, दर्शन को याद रखिये, दर्शन कैसे करते हैं, दर्शन कानों से करते हैं कि आंखों से करते हैं, अगर आंखों से करते हैं, तो क्या आंखों का साधन कौन सा है, radio, very good, नहीं, television, नहीं, yes, yes, television है ना, खुद सोचिए, इसलिए confuse कर रहा हू तो television जहां दर्शन आता है, वहां television आ गया, तो दोनों ही जो हैं, वो जैसे दूर दर्शन देखना है, उसी से बनाएंगे हैं, ग्यान वानी, यहां पर दिखिए, वानी पर अब जोर दीजे, वानी का संबंद ये देखना television से ज्यादा है, इंटरनेट से ज्यादा है, एकली वानी का मतलब सुंदना, हाना, यह कान कानों से सुंते हैं, रेडियो के से संबंदत, ग्यान इंदरी इस से बैच करती है, और वानी उसका संबंद है, वट दस ICT stand for, आपके इस लेवस में बाद में एक पूरा paper होगा, ICT in Education, Information and Communication Technology, Information है, Confused कैसे हो सकते हो, Computer Technology, नहीं, Communication अग्राइशन टेक्नोलजी है यह रही इन्फोमेशन और कम्मुनिकेशन टेक्नोलजी नेक्स्ट कॉस्टन है इंग्लिश भी करना है विच फेक्टर इस इस इंगल बिगेस्ट कंट्रीबुटर और टू डिजिटल गैप इन इंडिया अब यह देख लीजिए के हमारे जो डि यह एजुकेशन पहुंच नहीं पाई तो नए डिजिटल इनिशेटिव गॉर्मेंट ने लिए हैं और उन पर बड़े कॉश्टन पूछे जाते हैं और उन पर दो तीन वीडियो अलग से हैं उन से कॉश्टन आते ही आते हैं जैसे स्वैम है स्वैम प्रभा है ना दीक्ष निश्ठा है ऐसे कई प्रोग्राम है काफी प्रोग्राम है तो उन पर दो दो कॉश्टन बनाके डिजिटल इनिशेटिव का पार्ट तू भी अभी आ गया होगा तो यह रहा है कि कौन सा गैप इन्होंने लेकिन बड़ा कॉश्टन पुच्छा है तो गैप का कारण क्या हो सकता है अमीरी गरीब भी हो साथी गरीब के पास नहीं पहुंचेगा हना रूरल अर्बन रूरल के पास नहीं पहुंचेगा एज का भी हो सकता है बज़ुर्ग के पास नहीं बज़ुर्ग के इंटरनेट यह वो नहीं यूज कर रहे हैं तो सबसे बड़ा कारण कारण वीच इस दी टलेस्ट वाटरफाल इंडिया तॉल्ष्ट वाटरफाल वाटरफाल कुछा है यहां डोलिऑ खी द्धवनी ले ली यहां पर सबसे उच्छा घरना तो यह वाटरफाल और यह इसको जोड़िया वज्जरएई वाटरफाल वीडवलु इसकी एक उठाई वी इससे मैच कर रहा है वाटरफाल यहां से गिर रहा है ओके इसको पढ़ने का कोई भी फाइदा नहीं है क्योंकि कुद्रत की फोटो लेते हैं आप कुद्रत को तो देखने का फाइदा है लेकिन यह भी इमेज ही है चलो something is better than nothing यह रहा वाटरफाल दूर्स की इमेज है और यह देखने में इतना छोटा लग रहा है काफी 29 से यहां से गिर रहा है next question है in which year and in which place इंडिया national anthem was sung for first time first time ऐसे भी याद रखा जा सकता है कि first time यह होगे ग्यारा ओके 1911 याद हो गया हमे 1911 में first time अब कॉलकत्ता में है तो first time इसके कोई नहीं बन रहा ऐसे कर लो फिर first यह ऐसे भी हो सकता है first time के ग्यारा कॉलकत्ता अगर ऐसे याद होता है अगर यह ऐसे याद रहता है इतनी exercise जब आप करोगे थोड़े effort गलत भी होंगे उसके बाद याद रहेगा आपको next time neuron software technology park is situated neuron पता है तो ठीक है नहीं पता है तो फिर तुक्का लगाना पड़ेगा कि याद रहे तुक्का नहीं मतलब मुझे तो पता ही है तो neuron के neuron के मैंने यह उठा लिए एक N और दूसरा N ओके अगर ऐसे भी करना है तो वह बन गया M M किसका है यह महाली का ऐसे जोड़ दिया याद रखने के लिए अगर आपको ऐसे याद रहता है neuron software technology पार्क कहा है महाली में हाना फॉस्ट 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 इंडिया की फॉस्ट प्लैंड सिटी क्या है कौन सी है यह पुछा जाए तो कौन सी होगी चंडीगड who is the coil of Punjab सुरिंदर कौर मेरी खेल में difficult नहीं है in which year did government of Punjab हरी के wetland was wildlife century घोशित कर दिया गया था हरी के पत्तन को साइबेरिया से पंची आते हैं हमारे हरी के पत्तन में जहां वो सतलूज और ब्यास मिलते हैं शायद तो wetland है और northern इंडिया का सबसे बड़ा wetland है और internationally जो importance है इसकी रखी गई है इसको wildlife century कब घोशित किया गया अब Punjab में century है जो इसको याद रखना है तो यह S हुआ S के साथ थोड़ा सा करेंगे यह S का बन गया 8 it means 8 8 8 वाला right answer हमने रखना है यह याद करवा रहा हूं अगर दूसरा है के century का यह A है तो इसका A का दो बना लो बस भीया यह बन गए 82 82 में इसको घोशित किया गया था wildlife century where was the first Punjabi printing press established अब पंजाबी printing press मुझे तो पता है लुद्याना में लेकिन आप याद कैसे करोगे अब प्रिंटिंग प्रेस यह रखा मैंने प्रिंटिंग प्रेस हाना प्रिंटिंग प्रेस से करा के जो most populated है पॉपूलेटर्ड सिटी ऑफ पंजाब हना तो अध्याना आगया अलो ध्याना में ही P4 प्रेस कर दिया ऐसे भी याद रह सकता है ऐसे क्या होगा दो तिन स्टार्ट ट्रेड उइडि इंडिया फ्रॉम विच्ट सीटी कां से स्टार्ट किया है ना हमारी सूरत ही विया धागड़ दी जानए अनोने दीरे यही यादकरने के लिए है हना तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें अजादी दूगा ये किसने कहा था भगए सिंग ने लाला लाज पत्राय ने सुभाष चंदर बोस ने हना कौन चंदरा खून मंगता है ऐसे याद हो सकता है यह कौन बॉस है जो यहां पर और कोई है नहीं मिल रही रहने दे दूंगा हिंदी में खूंग सुभाश नहीं ठीक है इतनी ठीक है ओके नेक्स चलते हैं कॉश्चन है हमारे पास नम्बरिंग नहीं की क्योंकि जड़ा तेजी थी How often is NAS conducted? NAS की full form भी पूछी जा सकती है National Achievement Survey जो स्कूल की classes है उन्होंने learning outcome उनकी कितना learn कर चुके हैं किस subject में कुछ subject हैं कुछ classes हैं इंडिया के सारे उस class के बच्चे नहीं sample survey है sample में उठाया जाता है तीन साल बाद होता है और उससे assessment होती है कि हमारी weakness कहां हैं कौन से बच्चे आगे जा रहे हैं कौन से बच्चे पीछे किस subject में आगे maths में आगे social science में आगे language English में आगे कहां आगे जाए कौन सी state आगे चलता है जैसे पंजाब इस बार 2021 का हुआ तो पंजाब यह इस पूरा वीडियो बनना है पता नहीं जब तक आपका exam हो जाएगा मैं अब क्या करूं तो पंजाब लीडिंग है इस बार तो हर तीन साल बाद 2021 में हुआ था अगला कब होगा यह पूछा जा सकता है तीन प्लस कर देना जो गौर्मेंट पंजाब ने स्कूल आफ एमिनेंस है ना खोलने जैसे पहले कौन से स्कूल थे meritorious school थे meritorious जो स्कूल थे वो residential है और वो मेरे खहल में प्लस वन टू के लिए है और जो यह होंगे non residential होगे इनकी जो है इसमें comprehensive जो है all round development की बाते ऐसे की जाती है teachers अच्छे select करके रख ऐसे कुछ बाते की जा रही है इस पर भी अलग से video लेकिन time नहीं लगेगा तो eminence में पहले पड़ाओ में यह दिली के आमादी पार्टी है वहाँ भी यहाँ भी तो आमादी पार्टी ने वहाँ जो school of specialized eminence दिली में है शायद उसके base पर यह scheme पंजाब में लागू की है first educational initiative of आमादी पार्टी school of eminence start करने तो जितनी कितने हैं हमारे राज्य समा के member कितने होते हैं MPs राज्य समा के 7 और लोग समा के 13 टोटल हो गए 20 और जब पंजाब की election होती है तो कितनी seats के लिए vote हाना जो लड़े जाते हैं जो है विधान सबा के आगे चले next full form of RTE act पूछा जा सकता है बहुत ज़्यादा important RTE act क्योंकि education का base है पहली बार जो RTE act पर वीडियो शायद है हम 135 इंट्री है जिसने RTE को बना दिया है तो अब इसको याद करना है कैसे करेंगे यह problem है यह दिखी इसका नाम बहुत लंबा है मैंने कैसे याद अगर टेक्निकल रखना है पहले एक अंग है जिसमें दो फ्रेज आएंगे right to children दूसरा एक फ्रेज आएगा T को वैसी एसोचेट के आए right to children free and compulsory E के लिए दो फ्रेज जबो शाबद sorry phrase नहीं अशाबद education act right of children to free and compulsory education act इत मींज 6 main term जहां आएंगी वो वाला right होगा यह याद करने का सिर्फ तरीका रखा है Right of Children to Free and Compulsory Education Act is a right option. As per RTE Act, Private and Specified Category of Schools, RTE Act के अनुसार निजी और निर्देश श्रेनी के स्कूल कक्षा 1 में कमजोर वर्ग और वंचित स्मू में डैश परसेंटेज बच्चों को प्रवेश देंगे. Simple है कि Private Schools जहां जो कुछ विशे स्कूल हैं उनमें अमीर लोगों के बच्चे पढ़ते हैं तो RTE Act ने कहा है वहां भी weaker section के बच्चे पढ़ सकते हैं तो minimum कितनी seats, minimum कितनी seats उनके लिए reserve होगी तो answer very important question है 25% next है full form of CCE यार यह नहीं भूलना यह बहुत ज्यादा आपकी BAD, DLAD जो भी आप कर रहे हैं उसमें आएगा education में, UGC net में यह evaluation का part है सबसे पहले evaluation, E से evaluation ओके तो evaluation पहले narrow थी और कभी-कभी होती थी मनला last time में होती थी, summative अब continuous यह हो गया continuous यह हो गया comprehensive ऐसे हैं रोज होगी और comprehensive होगी ऐसे करके भी याद कर सकते हैं इसका right answer है continuous and comprehensive evaluation continuous and comprehensive evaluation right option है पंजाबी नावल चिक्टा लहू वाज रिटन बाए गुद पता होना चाहिए पंजाबी नावल चिक्टा लहू किसके द्वारा लिखा गया अमरिता प्रीतम ने नावल लिखे थे कविताएं शिवकुमार बटाली कविताएं गुरबक्ष सिंग प्रीत लड़ इननाने वार तक लेखी नानक सिंग ने नावल लिख्य रहें तो नानक सिंग की एरचना है वीज यह दम न날 सीवाइध वसमों ऑफ मौधरह अफ मौडरन पंजाबी लिटरेक्र मौडरन फंचाब हम दोट्रह ना भी पते हैं को चाहिँ और और हैं हमारे वीर काब हैं। जो है यह जंग नम्गा है। यह यह वो है तो उसकी तो वूड्स वर्थ कीट यह ऐसी पोएम तो भाई वीर सिंग ने क्या किया कि पहली बार कोशिश की कि वह रूप वह जो वहां प्रचलित हैं उनको पंजाबी लिट्रेचर में लाया जाए इसलिए उन्हें पहली कविता पहला नावल पहला पहला लिखने की कोशिश की दैट नोचे उनको पहला मास्ट्री जो स्किल्स सबसे ज़्यादा किसमें थी वो कविता में थी अना कविता में उन्होंने गुरुबानी को की इंटरपेशन उन्हों गुरुबानी कुझी भी शायदे नानो जिदा पाई गुद्दास जीनों क्या जाना सी शायद मेनों पूरा यान सो गुर्पानी दी रीएं प्रपेशन करने इजताए गुर्दास जी ने इजय करके गुरफेरम छी थिपानेर संधिerek के cdca इससे तरह पाई वीर संग ने आज दरी उगोश ओस यूगवच गुर्बानी नो इसी करके के दसंदी कोशिश के किसी वापस हिंदी में जाना पड़ेगा विच मुवमेंट इस नोन एज नामधारी मिशन कुका मिशन आपने वह देखे होंगे वाइट कपड़े और उन्होंने तोपों के साथ उनको उड़ा दिया गया था तो वेरी इसको याद कैसे रखेंगे कुछ याद रखने का कुक का नाम कितना कुक का नाम कितना अमीर है कुछ ऐसे महान है इन्होंने बड़ी कुर्वानियां दी यह संगर्ष में आगे चलिए व्यर इस सिख हैरिटेज कंप्लेक्स इस डिवेल्प यह तो पता होना चाहिए मेरे खेल में रोपड में अम्रिसर में मा अनंदपूर साहिब राइट अंसरिस अंदपूर साहिब हूच बड़ी फिरस्ट पंजाबी नौवलेस्ट कट ग्ट ग्च्ञानपी और अब ग्यानपीथ ओवाड्य यहाँ पर कहा चला गया ग्यान पीट ग्यान यहां पर जी से लिखा है जान पीट जनन पीट लिख दिया ना यह ग्यान पीट ऐसे लिखिए आप आप याद करने के लिखना है क्यों याद रखना है क्योंकि जी से ही उनका नाम है जोने मिला हना गुरू देयाल जी फोर ग्यान गुर गुरू दयाल जब गुरू जी को ग्यान में गुरू जी ने ग्यान दिया गुरू जी ने ग्यान पीट गुरू दयाल गुरू की दया से ग्यान पीट मिला कुछ ऐसे याद कर सकते हैं यह गुर्दयाल दुगल है गुर्दयाल सिंग है दुगल नहीं है वेन दा यूज अफ पंजाबी बाज मेड कंपल्सरी पंजाब में पंजाबी कंपल्सरी कब की गई देखिए एक नवंबर 2666 को पंजाब मॉडरन पंजाब बना डिवाइड हुआ तो उससे चंडीगड यूनिन टरिटरी तब ही बना का अगर तरीका कुछ चाहिए कि पंजाबी बाज मेड कंपल्सरी कैसे याद रहे रहेगा तो कोई नहीं दिखाई देता पंजाबी 90 कंपल्सरी नहीं मन रहा हो कुछ हाना सिर्फ इतना रखना है ऐसे लिखो के 92 में उसके नस्दीक आपना कवी दोस्तों कोई मम्मी पापा का बढ़ दे है तब पंजाबी हुई थी ऐसे जोड़ लीजिए कुछ इन विच येर दा को नेरू हमपी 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 चैस की मास्टर थी ये कितने आं अंसर है लेकिन को नेरू का ये जोड़ लीजिए 20 इसके साथ यसे भी हो सकता है जांक को नेरू को हिंदी अगर ऐसे है याद को नेरू ये हो गया दो और इसके पीछे ऐसे है 20 2020 तो याद रहे गया 1920 में तो मिलेगा नहीं है ना 20 ही याद रखे को नेरू के वह से बिलकुल है कि 2020 में उनको पंजबी डेकलेर अच्छा ये वह वात है हाँ मैनी टोटल मैडल्स डिट महाराष्टा विन इन कां एक क्या है हां खेलो इंडिया यूथ गेम्स फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है दिल ये फुल फॉर्म बोल रहा हूं तो ये 161 है इसको महाराष्टा स महां नहीं याद ऐसे करने पड़ेंगे ये तो ना नेक्स्ट है नेच्टरी सबसे ज्यादा मिले होंगे इसलिए कुश्चन बनाया है तो वो भी आंसर आ सकता है कि इन में से कौन सा हाकी का सरवच शाशी निक्शाशी है पता नहीं क्या है विच अमंग ऑफ दीज इस इस आ इस जो गवर्निंग बोडी ऑफ estavam कैंसी अभी वहतों मुझे पता उन्यां वोता मैं होता मैं होकी मोथ अच्छा इंटरनेशनल होपी फेड़ेशन वोल्यड होपी फेडॉरेशन फैडरेशन फेडरेशन ऑंटिरणाशन मुश्याकी अस होश्याशन बधा कने इπό और एक यह वाला federation पका आएगा और international आएगा world नहीं आएगा इसको ले लिजी आप राइट अंसर में ठीक है next है which countries have seen the popularity of Punjabi as minority language due to migration करें यह क्या हो गया इंडिया पाकिस्तान माइगरेशन इंडिया से होगा यहां पर माइगरेशन जहां से गए तो यह नहीं आएगा ना पाकिस्तान यह ओप्षिन कलता है caneda UK Australia हां Canada में अपने UK में कितने लोग है अश्रेलिया में अब जा रहे हैं Amerika इसको चुन लेजिये चाइने में नाल जपान में यार क्या करते हो नू कार्या में तिंग्पिंग तिंग ब्रजील नौौ मेक्सिकों नौं से ए oir क्लीर है मेरे क्याल में आप लोग के आइल्स कर रहे होगा मैंievous कने में hy मैं Cut सब्सक्राइब वट इस दी यह यह ना कॉश्चन गलत बन गया पर इसमें यह लर्न कर लीजिए कि जो पंजाबी है spoken language के base में उसकी position कितनी है ग्यार्मी position है यह याद रहेंगा फिफ्टी सेवन्थ ग्यान पीठ वार्ड बाज प्रिजेंटेड कब हुआ यह नॉर्मली कहा हुआ किसने लिए यह पूछा जाता है कब हुआ यह भी पूछा जा सकता है तो कहां हुआ होगा तो यह दूर वाला थोड़ी पूछेंगे नस्दीक वाला ही पूछेंगे न तो नस्दीक वाला है 2023 अब इसको मई यह पूछा जाएगा ताई मई को ऐसे पता नहीं है लेकिन यह अभी है रीसेंट है बहुत रीसेंट करंट इवेंट्स में यह बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बन रहा है हाना मई 27 2023 तो ऐसे कर सकते हैं कि यह बन गया आपका पांच साथ हाना यहां पर दो तीन मतलों इसके आदे आदे थोड कम इंपॉर्टेंट में ऐसा कुश्चन कम आएगा अच्छा दे मोस्त कॉमन डेफिशेंस इन इंडियन पॉपॉलेशन रिगार्डिंग विटामीन इस कौन सी है आप में भी आप कहते हैं मेरे गुड़े दूप मेरे लग त्याप मेरे को मेरा सुन मेरा हाथ सुन हो जाता ह जाते हैं मुझे थोड़े चक्कर आते हैं मुझे थोड़े याद बूल रहा है मेरा तुरने को जीन इचाहता सुस्ती पड़ी रहती है जी करता है लेट जाओं ओ भाया आपके दो विटामिन सबसे ज्यादा कम है 47% इंडियन 50% लगाईए उसका भी ट्वल कम है और इससे ज्यादा 50% से ज्यादा जो है विटामिन डी कम है 70% तक भी जाता है तो डी विटामिन सबसे ज्यादा इंडिया में कम पाया जाता है क्योंकि लोग की लोग जो है वो अब धूप में नहीं निकलते पहले दूप में काम करते तो डी विटामिन जो कहां से धूप से ये भी एक question है, मिल रहा है, तो इतने काफी है, next partner मिलते हैं, thank you.